एक महीना पहले ज्वारकन के बुख्यमंत्री की कमान सम्हालने वाले हेमन सोरेन ने हाल ही में अपनी नई टीम की खोशना करते हुए क्याबिनेट का विस्तार किया और फिर विभागों का बटवारा और अब वो जनता से किये अपने चुनावी वादों को पूरा करने में जारखंड में महागठबंधन ने विपक्षियों के सारे अर्मानों पर पानी फेरते हुए सूबे की सत्ता हासिल की जिसके बाद से बीजेपी नेता बौकलाए हुए हैं यही कारण है कि वो सरकार पर तंज कस रहे हैं हाल ही में मंत्री मंदल विस्तार में हो रही देरी को लेकर विपक्ष ने हमन्त सोरेन पर कटाक्ष किया था तो वहीं अब राजी सरकार विपक्ष के हाथ ऐसा कोई मौका नहीं देना चाहती जिससे महागठबंधन पर सवाल उठाये जा सके इसलिए मंत्री मंडल में विभागों के बटवारे के फोरन बाद सरकार अपने चुनावी वादों को पूरा करने में लग गई है सरकार में सहयोगी कॉंग्रेस सबसे पहले कृषी रेन माफी की घोशना पर अमल कराना चाहती है इस मामले में कोई कठनाई भी सामने आते दिखाई नहीं दे रही है और मुख्यमंत्री हमन सोरेन भी इसके लिए सहमत हो रहे हैं कहा जा रहा है कि कैबिनेट में शिगरी ये प्रस्ताव लाया जाएगा प्रस्ताव कृषी विभाग का होगा और इसके मंत्री भी कॉंग्रेस कोटे से बने हैं पैसे का इंतिजाम करने के लिए वित्य विभाग भी कॉंग्रेस के कोटे में है कुल मिलाकर इसमें कोई अर्चन नहीं है कॉंग्रेस संगठन इस बात को लेकर बहुत ही समविदन शील रहा है 36 गण में जिस प्रकार किसानों को लाभ पहुँचाया गया वही मॉडल दिखा कर जारखंड में भी बोट मांगे गये थे और नतीजा ये रहा कि महागठबंधन को जीत हासिल हुई अब कॉंग्रेस पार्टी चाहती है कि किसानों को किये गए वादे पूरे होने चाहिए पार्टी की ओर से मंत्रियों पर दबाब भी है ऐसे में साफ है कि सरकार जल्द ही किसानों की परिशानी को समझते हुए कर्ज माफी का एलान करेगी जिसे जनता में उसका भरोसा बना रहे और विपक्ष को भी सरकार को घेरने का मौका नहीं मिले डिविलाइब की रिपूर्ट